आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, सूर्य अगर आपके टेवे में कहीं ना कहीं मंदा असर दे रहा है और अगर उसका जो सपोर्ट है उसके मित्र ग्रह के साथ अगर नहीं मिल रहा तो ज़िंदगी कैसे हो जाएगी? वो कहते हैं ना, चारों तरफ मिट्टी उड़ेगी, प्रतिष्ठा डूबती चली जाएगी। अगर कहीं ना कहीं शनि भी मंदा असर है आपके टेवे में तो ज़िंदगी खाक सी बन जाएगी। ये फैक्ट है, ये फैक्ट है। तो आज जो चीज़ आपको मैं बताने जा रही हूँ ज़बरदस्त वे से काम करेगा। मैंने आपको हमेशा एक चीज़ बताई है, हमेशा हम सूर्य शनि को कट्टर दुश्मन मानते हैं, ये बिल्कुल फैक्ट वाली बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सूर्य कितना खराबी असर दिखाएगा वो शनि पे डिपेंड करेगा। शनि कितना खराब है, कितना भयानक रूप दिखाएगा वो सूर्य पे भी कहीं ना कहीं डिपेंड करेगा। इसको मैंने बहुत प्यारे ढंग से आपको एक बार मैंने साइंटिफिकली समझाने की कोशिश की थी कि हमको लगता है सूर्य शनि तो अलग-अलग है, लेकिन सूर्य अच्छा तो शनि कहीं ना कहीं सबल है, शनि अच्छा तो सूर्य कहीं ना कहीं उतना बड़ा भयंकर असर नहीं दिखाएगा। जब अगर मन कहीं ना कहीं बुझा बुझा रख लगता है, वो कहते ना जितनी भी प्रतिष्ठा थी हो सकता है एक समय पे बिल्कुल आसमान छू रही हो, लेकिन आज कहते हैं ना जमीन से उठने का अगर नाम नहीं ले रहे, बदनामी हो जा रही है, अपमान हो जा रहा है, किस्मत भाग्य साथ नहीं दे रहा। वो एक जो एक तेज होना चाहिए, एक जो असर होना चाहिए, एक जो चमक होनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं एकदम छिन्न भिन्न होती चली जा रही है। तो जो जो चीज आपको मैं आज बताने जा रही हूँ, हंड्रेड परसेंट नहीं टेन थाउजेंड परसेंट कर देगा बेड़ा पार, बदल जाएगी दशा की दिशा, पक्की बात है। जानेंगे हम इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH। कैसे आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर, सुंदर, माइंड ब्लोइंग, मन ब्लास्टिंग ठा बन जाए, जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पाशा लोगों? अब जैसे कितने लोग होते हैं उनको पता ही नहीं कि उनका, उनके पास उनका टेवा है नहीं, उनका date of birth, time of birth, place of birth है नहीं, तो हमको कैसे पता चले कि हमारा सूर्य नेक हालत में है कि मंदी हालत में है? सीधी सी बात है। आप एक बात बताओ, आपका जो दिल है वो धड़कता रहता है, धुप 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 है, प्यार नहीं है, हे, सूर्य खराब है। हमेशा वो कहते हैं ना नींद नींद आती रहती है, सुबह के टाइम सोते होगे, रात को कहीं ना कहीं एकदम एक्टिव होते होगे, ऐसा होता है। सूर्य कहीं ना कहीं मंदी असर दिखा रहा है, सीधी बात है। आंखों में हमेशा पानी पानी आना, मन बुझा बुझा रहना। वो कहते हैं ना घर के चार मेंबर होंगे, एक बंदा जो कुछ भी नहीं करता उसकी से उसकी Respect बहुत ज़्यादा होगी। आप चाहे जितना मर्जी कर लो, कोई पूछने वाला नहीं होगा। सूर्य मंदा असर दे रहा है। शत्रु अगर कहते हैं ना बड़े जा रहे बड़े जा रहे, बिना बात के मुकदमे में फंसे जा रहे हो, तो सूर्य कहीं ना कहीं मंदा असर दे रहा है।
बहुत टाइम से अगर एक्सपेक्ट कर रहे हो कि भाई चल मैं इतना काम कर रहा हूँ, मैं इतना काम कर रहा हूँ, बाजू वाले लोग हैं वो आगे जाए जा रहे हैं, आप जहाँ पाँच साल पहले थे, छह साल पहले थे, वही के वही अटके हुए हो, तो कहीं ना कहीं सूर्य मंदा असर दे रहा है, तो शनि को, शनि के मंदे असर को बिल्कुल नष्ट करना पड़ेगा, तब बात बनूगी, तब सब हो जाऊगा। ये मैं बहुत पते की बात कह रही हूँ, सच्ची कह के जितने मर्जी सूर्य के उपाय कर लो, जितने मर्जी सूर्य के इलाज कर लो, लेकिन शनि का अगर मंदा असर नहीं हटाओगे तो बात नहीं बनेगी, काम नहीं बनेगा, भटकनी तय बात है। वो कहते हैं ना एकदम पटकी तय बात है, लिख के ले लो और रोटी पानी चलेगी। मैं ये नहीं कह रही रोटी पानी तो सबकी चली जाती है, एक दिन देर सवेर हो जाए, सच्ची कहूँ तो बुरा मत मानना, है ना। वो तो एक तोते चिड़िया सबका ऊपर वाले ने कहीं ना कहीं आज थोड़ा देर सवेर, कहते हैं ना देर है अंधेर नहीं है, लेकिन अगर वो है कि जी मैं आज जहां पर हूं, मेरा ये लक्ष्य है, मुझे उस अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है, चाहे जो मर्जी हो जाए, ताकि मेरा मन मस्तिष्क, मेरी आत्मा, मेरी वो कहते हैं ना एक बल मेरे अंदर आए कि मैं जो चीज देखूं उसको पूरा करूं, तो सूर्य को प्रबल करना पड़ेगा, शनि के मंदे असर को नष्ट करना पड़ेगा। कोई ऐसी लंबी चौड़ी बात नहीं। क्या करोगे? सबसे पहली चीज, अपने घर के पूर्व दिशा में बृहस्पति को, मंगल को कायम करो। अपने घर के पूर्व दिशा में सूर्य को, मंगल को, बृहस्पति को आप कायम करेंगे। अब वो कायम कैसे करेंगे अब आपको मैं बताती हूँ। तांबे का जो पात्र होता है, कोई भी तांबे का पात्र जो है, उसमें एक लाल ईंट मेरे को चाहिए, थोड़ी सी ओ, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, हल्दी की गांठें मेरे को चाहिए और रक्त चंदन उसके अंदर डालकर अपने घर के पूर्व दिशा में स्थापित आप कर देंगे। क्योंकि अगर पूर्व दिशा, अब आप अब अब एक चीज समझना, आ, क्या कहते हैं, सूर्य पूरा तरीके से नष्ट कब हो जाता है? जब उसके मित्र ग्रह जो होते हैं, मित्र ग्रह कौन से, कौन उसको बली करता है, कौन उसका तेज बढ़ाता है, उसका बृहस्पति तेज बढ़ाता है, उसका चंद्र तेज, उसकी चमक कहीं ना कहीं बढ़ा देता है। मंगल का अगर संयोग होगा तो उसके अंदर वो बल आएगा कि जो चीज देखेगा, चाहे आड़ी टेढ़ी जैसी भी सड़क हो, उसको पार करने का दम कर देगा। ये है। तो जब हम अपने पूर्व दिशा में बृहस्पति को, मंगल को कायम करते हैं, सूर्य को कायम करते हैं, तो उसका जो कहते हैं ना मंदा असर है वो कहीं ना कहीं कम कम कम, फिर खत्म खत्म खत्म, सीधी बात है। तो ये अपने घर के पूर्व दिशा में कहीं ना कहीं स्थापित कर दो।
आपने क्या करना है, अपने घर के बाहर निकलना है, कंपास खोल देना है। कंपास खोलने के बाद में ये देखो कि दक्षिण दिशा किधर आ रही है। दक्षिण दिशा में बृहस्पति को कायम करो, शुक्र को कायम करो। कैसे? अब हमको लगता है कि केले का जो पौधा है वो बृहस्पति है, वो शुक्र को और बुध को भी सब सबल करता है। तो अपने घर के दक्षिण दिशा में केले का पौधा लगा दो और उसको रोज सींचते जाओ, रोज सींचते जाओ, रोज थोड़ी सी एक थोड़ा गुड़ चढ़ा दो और पानी जल देते जाओ। आप देखोगे, आप खुद देखोगे, मेरे को ये आपको समझ आ रही होगी, ये ख्याली पुलाव वाली चीजें नहीं है, ये प्रॉपर चीजें हैं। मैं I again I will repeat myself, I believe in predictive astrology. मुझे हवा में बातें समझ आती ही नहीं भाई साहब। बिल्कुल जो प्रॉपर चीज है, जो प्रॉपर इलाज है वो हम करेंगे, अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। और ये जब करेंगे उसके बाद फिर जिंदगी को कोसेंगे नहीं, किस्मत को कोसेंगे नहीं, क्योंकि भाग्य तो साथ देना शुरू कर देगा, लेकिन कर्म पक्ष को अगर नहीं बढ़ाए तो फिर कोई फायदा नहीं। फिर क्या कर रहे हो, क्या सोच रहे हो, बैठे बैठे चले गए पांच साल, बैठे बैठे चले गए दस साल, आधी उम्रें लोग निकाल देते अपना सोच के कब अच्छा टाइम आएगा, कब अच्छा टाइम आएगा। अभी अच्छा टाइम है, समझ जाओ। जब ये चीज कर रहे होगे ना, आप समझ जाना अच्छा टाइम अब शुरू हो गया, फिर लग जाना। जितने लोग कॉम्पिटिटिव बच्चे लोग, जितने लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे, आईलेट्स का एग्जाम दे रहे, जितने भी सरकारी नौकरी के लिए, अब एक चीज इसमें भी मैं आपको बता देती, लोगों के एक साल निकल जाते, दो साल निकल जाते, तीन साल निकल जाते, हाँ हाँ सरकारी जॉब मिलेगी, सरकारी नौकरी मिलेगी मिलेगी। मैं ये नहीं बोल रही, देखो इतने पक्के इलाज जब हम करते हैं तो बात बनेगी, लेकिन अगर कुछ कहते हैं ना ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट तो चीजें लिखित भी तो होती है ना, लिखित है उसको कोई बदल नहीं सकता। वो तो चीज जो घटित है थर्टी परसेंट फैक्ट है, जो घटित है वो घटित है, उसको कोई नहीं रोक सकता। जो बोलता है कि रोक सकता है तो ऊपर सरकार बैठी, सरकार के आगे कुछ नहीं है, उसके आगे कुछ नहीं है। कुछ चीजें घटित होनी थी हमको, हमको कहीं ना कहीं हमारी आत्मा को वो लर्निंग मिलनी थी, हमारी आत्मा को कहते ना वो वो कई बार वो कहते ना कुछ ग्रह होते हैं ऐसा मांझ देते, ऐसा झटके दे दे के मांझ देते, मांझ देते कि क्या खूबसूरत इंसान बन जाता है अपनी नीयत से, अपने चरित्र से, अपनी नॉलेज से, अपनी ज्ञान से है कि मजा आ जाता है, उसी बात सुन के मजा आ जाता है, उसको देख कर मजा आ जाता है कि क्या यार मतलब है ना। लेकिन अगर पीछे उसकी कोई स्टोरी देखेगा तो सोचेगा ये ऐसा बंदा था, ऐसा। तो वो जो ग्रह होते हैं ना कई बार मांझ रहे होते हैं, तो इतना दुख मत मनाया करो, क्योंकि आज जब पीछे मुड़ के देखोगे फिर लगेगा हाय मैं ऐसी थी, आज अपने पे प्राउड फील होएगा। पक्की बात है, पक्की बात है। एक और चीज आपको बताती हूँ, अब आते हैं हम शनि पे।
शनि की, शनि का जो काला सुरमा है, वो शमशान के इर्द गिर्द जाकर आपने दबा के आना है। शनि के मंदे असर को भी तो काटेंगे ना। शनि अगर सूर्य वैसे ही मंदा हालत में है, शनि और खराब है तो शत्रु पीछा नहीं छोड़ेंगे। कहते हैं ना, ज़िंदगी में एकदम इल्ज़ाम लगने, इंसान अपने अपने को, उसको लगता है कि मेरी ज़िंदगी में अब कुछ बचा नहीं। मेरी ज़िंदगी निरर्थक है मतलब that is of no use useless I am not there is no no hope no ray of hope in my life it happens like that and that is the reason you know आजकल क्या हो रहा है, बिल्कुल। और ये गंदे जो ख्यालात आपके, वो कहते हैं ना, दिमाग में आते हैं, अब आप समझ जाओ। ना नीचे के रह पाओगे, ना ऊपर के रह पाओगे, लटक के रह जाओगे, लटक के रह जाओगे। अब आपको मैं, ये मेरी भी एक मर्यादा है, मैं कुछ ज़्यादा नहीं बोल सकती, लेकिन कुछ ऐसी महिला तंत्र जो विद्या होती है, अब आप समझ जाओ, वो वही फिर काम आती हैं। तो जब ये दिमाग में ये ख्याल आ जाए ना तो तौबा कर लो और अपनी ज़िंदगी का एक पर्पस दे दो और आगे बढ़ जाओ, काम हो जाऊगा, सब हो जाऊगा। तो शमशान में शमशान में आपने काला सुरमा दबा के आना है। कितने दिन तक दबाना है? 43 डेज तक। अब ये पाखंड की दुकानें बोलेंगी, हाय हाय शमशान, हाय हाय शमशान। जो भैरव बाबा का स्थान है वो तो है ही शमशान में, वहां पर आवाजें मैं हमेशा बोलती हूँ, जाकर लगाने का बाबा बाबा कर करके अच्छे खासे। आज ना आरिका मैम सुबह ऐसी बात बता रही थी, कानपुर में क्या कहते हैं, एक मंदिर है जो एक उन्होंने पहली बार शिव जी का रूप देखा था, मूछों वाला दाढ़ी वाला, उसको बोलते हैं औगड़ रूप। लोग ऐसे ऐसे जाते थे, मतलब बाबा बुर्र ऐसे कर करके आवाजें मारते, इतने बड़े बड़े दूध चढ़ाते थे। आपको क्या बोलूं मैं, क्या बोलूं, पावर बहुत है, पावर बहुत है चीजों में, करने वाले बनो, मैं बताने वाली बनूंगी, पीछे नहीं हटूंगी, सीधी सी बात है। ठीक है, एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑन है, व्हाट्सअप करना, कई बार बीच में मैसेजेस बाबा मिस हो जाते हैं, तो ये मत सोचना कि मैं रिप्लाई नहीं कर रही। अगर आपको कंसल्टेशन चाहिए, आपको वास्तु कंसल्टेशन चाहिए, प्लीज़ मेरे को एवी फ्लोर प्लान मत भेजा करो बाबा, है ना। Floor plan please check and tell me, please उपाय बताएं। मैं वही बात है, मैं कोई पेड़ के नीचे बैठा मिट्ठू थोड़ा, चल मिट्ठू और उपाय बता, चल मिट्ठू उपाय बता, ये मिट्ठू उपाय बताएगा, पर there are no free lunches. ये मेरा काम है, मिट्ठू का ये प्रोफेशन है ना। सीधी बात है, जितना मिट्ठू बता पाता है वीडियो में बताता है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपको कंसल्टेशन चाहिए, it is a paid consultation, अपनी जान लगाऊंगी, कोई कमी नहीं छोड़ूंगी, सीधी सी बात है, लेकिन फ्री में कंसल्टेशन मत मांगना, ठीक है जी। चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।